हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब। उम्मीद करती हूँ रोज़ की तरह आप सब बहुत ही अच्छे होंगे। दोस्तों आज मैं फिर से एक वीडियो लेके आ गई हूँ जिसमें आपको देखने को मिलेगा कुछ घरेलू टिप्स। हो सकता है आपके काम आ जाए, तो इसलिए वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा। तो चलिए बिना देरी के वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो आज हम बात करेंगे डियो के बारे में। डियो लगाना तो हम सभी पसंद करते हैं, लेकिन आज हम इसका यूज कुछ अलग तरीके से बताएंगे। तो देखिए यहाँ पर मैं मोबाइल ली हूँ और रिमोट ली हूँ टीवी का और एसी का रिमोट। आप जो भी यूज करें डियो आप वो ले सकते हैं। तो यहाँ पर हम डियो का यूज करेंगे इसको क्लीन करने के लिए, क्योंकि अगर हम मोबाइल के ऊपर पानी डालेंगे तो वो ख़राब हो जाएगा और हम रिमोट के ऊपर भी पानी नहीं डाल सकते हैं। रिमोट हो या मोबाइल हो, हम ज़्यादा यूज करते हैं जिससे कि वो बहुत ही ज़्यादा गंदा हो जाता है, इसलिए हमें इसे टाइम टू टाइम क्लीन भी करते रहना चाहिए। तो आज हम कुछ अलग तरीके से इसका क्लीन करेंगे। तो यहाँ पर मैं इस डियो का यूज कर रही हूँ, तो ये बहुत ही इजीली क्लीन हो जाता है। देखिए मैं आपको इस वीडियो में दिखा रही हूँ, बहुत ही अच्छे से क्लीन हो जाएगा। आप एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा, तब आपको पता चलेगा कि हाँ ये बहुत ही अच्छे से काम करता है। आप यहाँ पर सैनिटाइज़र का भी यूज कर सकते हैं, जो स्प्रे वाला सैनिटाइज़र होता है उसका भी यूज हम कर सकते हैं यहाँ पर। तो देखिए यहाँ मैं एक कॉटन की हेल्प से इसे साफ करके आपको दिखा रही हूँ, फ़र्क बहुत ही अच्छे से पता चल जाएगा। यहाँ पर जो हमारा कॉटन है एकदम काला हो गया है और कोई खर्चा नहीं है। जो भी आपके घर में स्प्रे हो उसको हम यूज कर सकते हैं इसको क्लीन करने के लिए, या वो सैनिटाइज़र हो या फिर डियो हो। तो I hope आपको ये वाली टिप पसंद आई होगी। अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए। अक्सर हमारे घरों में इस टाइप का कैरी बैग पड़ा रहता है जो कि काफ़ी पतला होता है, जिसके कारण हम इसका यूज ज़्यादातर नहीं कर पाते हैं। वैसे इसको बेकार समझकर हम फेंक देते हैं। तो आज मैं आपके साथ एक आइडिया शेयर करने वाली हूँ जो कि आपको बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगा। तो क्या करेंगे हम इसमें बीच में कुछ इस तरीके से रेक्टेंगल का शेप देंगे। आप यहाँ पर स्केल या बिना स्केल का भी रेक्टेंगल ड्रॉ कर सकते हैं। तो यहाँ पर मैं ड्रॉ करके आपको बता रही हूँ कि इसके बाद करना क्या है। देखिए यहाँ पर मैं रेक्टेंगल को ड्रॉ कर ली हूँ। उसके बाद हम क्या करेंगे, इसको कट करेंगे। हमें दोनों पार्ट को नहीं कट करना है, हमें केवल ऊपर वाले पोर्शन को ही कट करना है। तो यहाँ पर मैं इसको ड्रॉ करने के बाद अच्छे से इसको कट कर लूँगी। उसके बाद मैं आपको बताऊंगी कि इसका यूज हम कैसे करेंगे। जिस बैग को हम बेकार समझकर फेंक देते थे, आज इस वीडियो में आपको बहुत ही अच्छा आइडिया देखने को मिलेगा। तो अब हम इसका यूज करेंगे किचन में या कहीं भी हम घर में इसको हैंग कर देंगे। अब जैसे कि हमारे घर में ढेर सारे बॉटल तो मिलते ही हैं, इधर उधर पड़े मिलते हैं, तो हम क्या करेंगे, कोई भी बॉटल को इस बैग के अंदर ऑर्गेनाइज कर सकते हैं। अब जैसे कि बच्चों का गर्मी का छुट्टी हो गया है तो बच्चों का भी बॉटल इसमें हम रख सकते हैं, या डेली यूज का जो भी बॉटल हो इसमें हम रख देंगे और जब भी ज़रूरत पड़े हम इसमें से निकाल लेंगे। हमारा जो किचन है वो भी देखने में अच्छा लगेगा और हमारा जो बॉटल है वो भी टाइम पे मिल जाएगा। तो कैसा लगा आपको ये ट्रिक, ज़रूर हमको कमेंट बॉक्स में बताइएगा। चलिए बढ़ते हैं अब अगले टिप की तरफ। जब कभी भी हम नया बर्तन खरीद के ले आते हैं, खासकर जब वो स्टील का बर्तन हो, तो उस पर क्या होता है, एक प्रकार का स्टिकर लगा होता है। जब भी हम उस स्टिकर को निकालने जाते हैं तो वो इजीली निकलता नहीं है, चाहे हम कितना भी कोशिश कर ले निकलता ही नहीं है। अगर वो निकल भी जाता है तो उस पर थोड़ा बहुत लगा ही रहता है स्टिकर और उसका दाग भी वहीं पर रह जाता है। तो ऐसा क्या करें कि जो हमारा बर्तन है, जो हम नया बर्तन खरीद के ले आए हैं, उसमें थोड़ा भी दाग नहीं रहे और जो इसका स्टिकर है वो बहुत ही इजीली निकल जाए। देखिए यहाँ पर मैं इसे नाइफ से भी निकाल रही हूँ, वो नहीं निकलने वाला है क्योंकि इसमें एक प्रकार का गम लगा रहता है जो कि बहुत ही अच्छे से इस स्टिकर को चिपका देता है और वो फिर निशान भी छोड़ देता है अगर हम उसको निकालें स्टिकर को। तो हम क्या करेंगे, चलेंगे किचन में और गैस को ऑन कर लेंगे और गैस के फ्लेम को धीरे कर लेंगे। और उसके बाद हम क्या करेंगे, जो भी हमारे पास बर्तन है उसको हम इस गैस के ऊपर थोड़ा सा 1 मिनट के लिए थोड़ा सा इसको हम गर्म कर लेंगे। इससे क्या होगा, जो इसके नीचे में गम लगा है स्टिकर के नीचे वो पिघल जाएगा और थोड़ा सा सॉफ्ट हो जाएगा। उसके बाद हम जब इसको स्टिकर को निकालेंगे तो देखिए स्टिकर बहुत ही इजीली निकल जाएगा। और इस गम को हम फटाफट से पोंछ देंगे क्योंकि इसका जो गम है वो भी गर्म है। फटाफट से हम स्टिकर को हटाएंगे और गम को इस कपड़े के मदद से पोंछ देंगे। तो देखिए यहाँ पर ये बर्तन बहुत ही अच्छे से चमक रहा है, कोई भी दाग नहीं है इसमें। तो चलिए अब दूसरा टिप भी देख लेते हैं। अक्सर हम जब कभी भी नेल पेंट को लगाते हैं अपने नाखून के ऊपर तो उसके बाद हम क्या करते हैं, 2 या 4 दिन बाद उसे चेंज भी कर देते हैं। तो चेंज करने के लिए हमें किस चीज़ की ज़रूरत पड़ती है, नेल रिमूवर की। तो ये तो हम सभी जानते हैं, लेकिन मैं अगर आपको बोलूँ कि हम इसको चेंज करने के लिए सैनिटाइज़र का भी यूज कर सकते हैं तो आपको सुनकर थोड़ा सा अजीब लग रहा होगा। तो चलिए आज हम यूज करेंगे सैनिटाइज़र का नेल पेंट को हटाने के लिए। तो हम क्या करेंगे, इसमें थोड़ा सा अपने नेल के ऊपर हम सैनिटाइज़र को थोड़ा सा स्प्रे कर लेंगे। उसके बाद हम क्या करेंगे, कॉटन की हेल्प से इसको क्लीन करेंगे। सैनिटाइज़र में भी थोड़ा सा स्प्रिट पाया जाता है। अगर हम थोड़ा सा इसको टाइटली अगर हम रगड़ेंगे तो हमारा जो नेल पेंट है वो बहुत ही ईजिली निकल जाएगा। तो देखिए यहाँ पर मैं इसे क्लीन करके आपको दिखा रही हूँ। ये ट्रिक आपको काम आ सकता है जब आपके पास नेल रिमूवर ख़त्म हो जाए तो उस टाइम आप इस ट्रिक को फॉलो कर सकते हैं। तो देखिए यहाँ पर आप कोई भी सैनिटाइज़र का यूज़ कर सकते हैं, स्प्रे वाला हो या कोई भी। यूज़ करने के बाद आपको खुद पता चलेगा कि नेल पेंट हट रहा है कि नहीं, क्योंकि अगर हम सैनिटाइज़र यूज़ करते हैं तो उसमें भी थोड़ा सा स्प्रिट रहता है। सुबह की भागदौड़ में अगर हम बटर को फ्रिज से निकालना भूल जाएं तो हमारा जो काम है वो थोड़ा सा बढ़ जाता है, क्योंकि ये जो बटर है बहुत ही हार्ड बन गया रहता है। तो हम ऐसा क्या करें कि ये जो बटर है हम फटाफट से यूज कर लें, क्योंकि इसे रूम टेम्परेचर में आने में तो बहुत ही ज़्यादा टाइम लगेगा। तो ऐसा हम क्या करें कि ये फटाफट से मेल्ट हो जाए। तो हमारे पास जो चाय छन्नी होती है, जो हम चाय को छानने के लिए यूज़ करते हैं, उसका हम यूज करेंगे इस बटर को मेल्ट करने के लिए। हम क्या करेंगे, इसके ऊपर अगर हम इस तरीके से रब करेंगे तो ये जो बटर है जो कि बहुत ही ज़्यादा हार्ड बन गया है, आप देखेंगे कि इस छन्नी के ऊपर इस तरीके से आना शुरू हो जाएगा। तो ये बहुत ही ईजिली आ जाएगा, जो हमारा काम है वो हो जाएगा। तो हम क्या करेंगे, इसको हम चम्मच से निकाल कर रोटी या ब्रेड पर लगा सकते हैं। हमारा जो मिनटों का काम था वो सेकेंडों में हो गया। तो कैसा लगा आपको ये ट्रिक, हमको ज़रूर बताइए कमेंट बॉक्स में। तो अब हम इसे रोटी या ब्रेड पर बहुत ही ईजिली लगा सकते हैं स्पून की मदद से। अगर हम फ्रिज से बटर को निकालना भूल गए तो इस ट्रिक का फॉलो कर सकते हैं। फ्रेंड्स, ये था मेरा आज का वीडियो। थोड़ा भी वीडियो अच्छा लगे तो लाइक शेयर के साथ साथ चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा, घंटी को ज़रूर बजाइएगा आगे आने वाले वीडियो के नोटिफिकेशन के लिए। मिलते हैं अब नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।